Hello friends, welcome to our channel. मैं MG Manish Guru, GS teacher from Patna Bihar. आज हम लोग क्या करने वाले हैं, तो आज हम लोग देख लीजिए करने वाले हैं बल तथा घर्षण का, बल तथा घर्षण का, फोर्स और फ्रिक्शन का। इसका हम लोग सबसे पहले ये जो इंपॉर्टेंट फार्मूला है और उसके बेस्ड जो है एक एक क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे, जो कि ग्रुप डी और एनटीपीसी के लिए आपका काफी हेल्पफुल है, ठीक है। और ये आपका कंप्लीट फार्मूला आपका कहाँ मिल जाएगा, तो आपका कंप्लीट फार्मूला ये जो है हमारा ही बुक है, 1400 प्लस क्वेश्चन सामान्य विज्ञान का। वहाँ पे जो तीसरा पार्ट है बुक के अंदर फार्मूला पूरा दिया हुआ है, वहीं पे आपका इसका बुक का पीडीएफ भी अवेलेबल है, तो आप पीडीएफ भी ले सकते हैं। आ जाइए जल्दी से, आपको पता है कि हम Unacademy एडुकेटर है, तो मनीष कुमार रॉय के नाम से आपको सर्च करके फॉलो कर लेना है और ऑल गोल में आपको क्या सेलेक्ट करना है, एसएससी एग्जाम नॉन टेक्निकल, तभी जो है आप हमें फॉलो कर पाइएगा। हम आपका कंप्लीट करवाएंगे सबसे पहले साइंस, उसके बाद हम लोग जीके जीएस। किसी भी Unacademy का सब्सक्रिप्शन के लिए आपको क्या कोड लगा देना है, तो कोड लगाना है आपको मनीष, उसके बाद गुरु, उसके बाद टेन लगा देना है, टेन परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। या फिर किसी भी अगर फ्री भी टेस्ट सीरीज है तो वहां पे भी आपको सेम जो है आपको कोड लगा देना है। अब आइए जल्दी से हम लोग जो है कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे पॉइंट दिया है उसको हम लोग देखते हैं। देखिए ये जो आपका क्या दिया हुआ है, बल तथा घर्षण का कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूला है। पहला है F equal to M A, बहुत सिंपल है, सभी को पता है। F equal to M A, M आपका द्रव्यमान है, ए आपका त्वरण है, एम यहां से निकल जाएगा एफ बाई ए, एक तो आपका क्लियर हो गया। दूसरा आपका F one equal to F one equal to minus F two कब होता है, जब आपका पहला बल हो दूसरे बल का विपरीत दिशा में लग रहा हो तो आपका माइनस आता है। तीसरा आप यहाँ पे एक फार्मूला जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं, F इक्वल टू एम गुने sorry P equal to P आपका क्या है, संवेग है, और एम है द्रव्यमान और वी है आपका वेग है। मोमेंटम बराबर क्या होता है, मास गुने वेलोसिटी। आपका दूसरा इंपॉर्टेंट फार्मूला हो गया, मोमेंटम बराबर मास गुने वेलोसिटी है, ठीक है। यहां से आपका क्या आ जाएगा, मोमेंटम बराबर मास गुने वेलोसिटी आपका है, ठीक है। चलिए यहां से आपका है नॉर्मल, ये सब जो है ये सब फार्मूला नॉर्मल दिया हुआ है आपका। और चौथा आपका यहाँ पे इंपॉर्टेंट फार्मूला है जो कि आपका क्या आता है, देखिए ये वाला जो है आपका फार्मूला जो दिया है F इक्वल टू म्यू गुने N, F equal to mu गुने एन आपका जो यहाँ पे दिया है, देखिए F इक्वल टू, अरे पेन क्यों नहीं सिलेक्ट हो रहा है, F इक्वल टू म्यू गुने एन आ गया। F आपका घर्षण बल है, म्यू आपका क्या है, घर्षण गुणांक है, और एन आपका क्या है, अविलंब अभिक्रिया है। तो म्यू बराबर कितना आ गया, F बाई एन आ गया। अब जरा सा यहाँ पे आपका घर्षण बल से आया हुआ है, तो घर्षण बल का आपका ये जानते हैं, तो म्यू इक्वल टू कितना आ गया आपका एफ बाई एन, बहुत जगह एफ बाई आर भी रहता है, ठीक है, एफ बाई आर, ये तो आपका आ गया नॉर्मली। घर्षण का जो गुणांक होता है आपका मात्रकहीन और विमाहीन राशि होता है। जो आपका घर्षण गुणांक है हमेशा आपका क्या है, मात्रकहीन है, और जैसे आपका मात्रकहीन हो जाएगा तो आपका क्या हो जाएगा, ये विमाहीन भी हो जाएगा। घर्षण गुणांक का मान जीरो से एक के बीच में होता है। एक और पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, जो म्यू का जो वैल्यू होता है हमेशा आपका जीरो से लेके एक का बीच में होता है, जीरो से लेके एक का बीच में होता है। और घर्षण बल के अधीन किया गया कार्य धनात्मक होता है। जो आपका घर्षण बल के मैं बारे में यहाँ पे बता दे रहा हूँ, घर्षण बल के किया गया कार्य, ये सब आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो घर्षण बल के अधीन किया गया कार्य आपका हमेशा क्या होता है, तो आपका ऋणात्मक होता है, हमेशा आपका जो है नेगेटिव होता है, ठीक है। यहाँ से जो भी आपका फॉर्मूला बेस्ड आपका बन रहा है, एक आपका पहला है, बहुत सिंपल है, यहाँ से ज्यादा नहीं क्वेश्चन है, F इक्वल टू एम गुने ए। यहाँ से आप द्रव्यमान निकाल सकते हैं। पकड़ लीजिए आपका बल दिया है आपका 25 न्यूटन दिया है और त्वरण आपका दे दिया है 5 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, और हमको क्या निकालना है, आपका द्रव्यमान निकालना है। पकड़ लीजिए द्रव्यमान निकालना है, तो F इक्वल टू क्या होता है, एम ए होता है। सिंपल है, बहुत सिंपल है, लेकिन आपका एग्जाम में आता है रेलवे एनटीपीसी ग्रुप डी के लिए। M इक्वल टू क्या हो जाएगा, एफ बाई ए। एफ यहाँ पे कितना दिया है देखिए, एफ आपका 25 और ए आपका कितना है 5। सिंपली 5 केजी आपका द्रव्यमान आ गया। द्रव्यमान आपका कितना आ गया, 5 केजी आंसर। एकदम क्लियर, पहला फॉर्मूला आपका क्लियर हो गया, आपका कितना आ गया, 5 केजी आ गया। दूसरा देखिए, दूसरा आपके लिए यहाँ पे क्या है, दूसरा आपका संवेग जो है आपका इंपॉर्टेंट है। दूसरा आपका बस क्या यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, दूसरा आपका संवेग जो है आपका इंपॉर्टेंट है। संवेग के लिए आप लोग देख लीजिए, संवेग हम लोग इस वाले फॉर्मूला को लगा लेंगे। संवेग बराबर क्या होता है, संवेग मतलब मोमेंटम बराबर मास गुने वेलोसिटी। ये आपका क्या है, संवेग है। संवेग निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, पकड़ लेते हैं कि हमारे पास द्रव्यमान दिया है 75 दे दिया है केजी, और वेग हम लोग का कितना दिया है, तो वेग दे दिया है 2 मीटर प्रति सेकंड। संवेग अगर आपको निकालना है तो मास गुने वेलोसिटी कर दीजिए, मास गुने वेलोसिटी बस 75 गुने 2। मैं यहाँ पे सिंपल एग्जाम में भी आपको इससे हार्ड क्वेश्चन नहीं आएगा। 150 केजी मीटर प्रति सेकंड आपका आंसर आ गया। ये आपका दूसरा है। और तीसरा जो आपका यहाँ पे फ्रिक्शन फोर्स, आपका जो घर्षण वाला जो है आपका तीसरा आपका क्या है, आपका घर्षण गुणांक, इसको आप लोग देख सकते हैं आपका क्या दिया हुआ है, तो घर्षण गुणांक जो है आपका घर्षण गुणांक कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन इसी को कहते हैं। क्या है आपका म्यू, इसी को कहते हैं mu equal to F by R, ठीक है, एफ बाई आर. एफ आपका क्या है, तो एफ आपका है घर्षण बल है, आर आपका क्या है अविलंब प्रक्रिया बल है, आर आपका अविलंब, और म्यू तो आपका क्या है घर्षण गुणांक है। कुछ नहीं, जो भी वैल्यू आपका देगा बस यहाँ पे आपको पुट कर देना है। इस चैप्टर से आपका ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं, मात्र आपका क्या क्या बना है इसको बस आप देख सकते हैं क्या क्या है, आप इसको जरा सा एक बार देखिए, रिवीजन कर लीजिए, और इससे बाहर आपका क्वेश्चन नहीं आएगा। पहला है आपका F equal to M A, दूसरा आपका क्या दिया, संवेग बराबर मोमेंटम बराबर होता है मास गुने वेलोसिटी, द्रव्यमान गुने वेग होता है। और तीसरा आपका जो यहाँ पे दे दिया है, यहाँ पे घर्षण बल वाला जो आपका दिया है, देखिए घर्षण F इक्वल टू म्यू गुने एन या फिर mu equal to F by R बस। और आपका म्यू का वैल्यू हमेशा 0 से 1 का बीच में होता है। इस फार्मूला का आपका पीडीएफ के लिए हम आपको पहले ही बता दिए थे। नेक्स्ट हम लोग कौन सा टॉपिक करेंगे, तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं टॉपिक ग्रेविटेशन, गुरुत्वाकर्षण टॉपिक करते हैं। टोटल आपका 20 से 25 वीडियो आएगा छोटा छोटा करके फार्मूला के साथ, इससे आपको हेडेक भी नहीं होगा, आपका एक एक टॉपिक वाइज आपका कवर भी हो जाएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।